शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें खले खलेत्य वीडियो के लिए साइब के लिए साइब क्पारा लुमीज कीजिए स सक सनिर कर दो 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 कि गुंडे के हाथ से चाकु छूट गया कि और बसके लोग जो थे उन्होंने गुंडे पर काबू पा लिया इस तरह से उस बहादुर बच्चे ने उस महिला का मंगल सुत्र लूटने से बचा लिया वो लड़का है मनीश सावंथ अच्छा यह बताओ आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हूं आप जैसा ऑफिसर बनूंगा और सब गुंडों की चुट्टी कर दूंगा मिस्टर चाउद्रे मैं किसी फंक्शन में जाने के खिलाफ नहीं हूं मगर इस वक्त जब हमारे पुलीस डिपार्टमेंट पर पहले से सवाल उठ रहे हैं स्टेज में मलाए पहन के खड़े होना लोगों की तालिया सुनना यह सब कुछ ठीक नहीं लगता लेकिन मैं वहां कोई माला पहनने के लिए नहीं गया था सर और नहीं कोई मैडल या शील्ड लेने के लिए मैं तो सिर्फ बच्चों की होसला अफजाई के लिए हलो मिस्स बरूचा ओ हां मिस्स बरूचा हां कैसी आप अरे जी मैं ब्यूटी पालर की इनौगिरेशन में क्या करूंगा तो आ रही है ना ठीक है ठीक है मिस्स बरूचा मैं भी आ जाओगा मगर डेडी मैं से लोगों के साथ काम नहीं कर सकता मुझसे यह सब देखानी चाहता क्या देखा नहीं जा रहा है बर्खुरदार आप समझते क्या है अपने आपको देखो जरा अपने मिजाज में थोड़ी सी नर्मी लाओ सही दुनिया से पैचान तो अब होनी है तुम्हारी जब किसी काम दंदे में जुटोगे ना तब बात समझ में आएगी वाह मुझसे यह सब देखा नहीं जा रहा है वह गई क्लास सुबह सुबह माही यह दैडी मुझे समझते क्या है उनका बेटा हूं यह भवु अरे जब इस दुनिया में आया हूं तो सब कुछ देखे लूँगा जब देखो भाशन देते रहते हैं विशाल अरे मर गया मैं विशाल यहां मेरी फाइल पड़ी थी जी जी रड़ी जी ओ ठीक है जाता हूं अच्छा वाज चले गए परना मैं तो इन्हें बोलने ही वाला था मैं क्या धरता हूं इंसे नहीं वो डरते हैं तेरे से और क्या किसी को कॉफी शॉफी पिलाई के नहीं अरे कहा मा ने नौकरी मिलती है ने चोकरी चुपकर जोड़े तो उपर से बन कराते हैं तेरे लिए भी कोई सुशील सुन्दर गुडिया जैसी रड़की होगी हे प्रभू हे भगवन मुझ पर कब नजर डालोगे मेरी भक्ति का फल कब मिलेगा मुझे हे दाता सिर्फ एक मौका दे दीजी अच्छी अच्छी हीरोइनों की छुट्टी कर दूंगी ओम श्री देवानन जी नमाहा देख रही हो यह फिल्मी भूत ले डुबेगा इसे परेड करवा देगा इसकी अरे इससे कहो के दो मिनिट भगवान के सामने हाथ जोड़े संभल जाएगी अभी उमर ही क्या है उसकी उमर ही क्या है यह क्या है मोहीनी का नाशना यह नाशना है यह उबले हुए आलू और और गरम पानी में निम्बू शहत के साथ इंदेना मैं डाइटिंग पर हूँ वो क्या है ना डैर हम आर्टिस्ट लोगों को अपने फिगर पर ध्यान रखना पड़ता है मगर खाना क्यों छोड़ दिया मेरी भी समझ में नहीं आ रहा अचानक इसने खाना पीना छोड़ द बेटी से मैं बदल जाती जैसे फिर्म भागेवान में मैं वहां पल रही होती बंगला गाड़ी नौकर वह और वो यहां आपके इस घर में बस मैं चला आप तुम ही जहलो इसे आप डैरी एक 200 रुपे दे दीजिना यह 200 रुपे तु तु तेरे वो शेट क्रोडी मल से ले अच्छा है ना फेस मसाज करवाना है डैरी पैसे दो ना चुपकर मैं कोई रिश्वर्ट कोड पुलीस वालों में से नहीं हूँ जो 1400 की तंखा में 200 रुपे फेस मसाज को दे दूँ सुनिए दिल मत तोड़िये इसका यह मेरी चूडियां लीजिये और इनी गिर्वी रख तो कोई नहीं मुसीबत बोल लेना मैं हमेशे डरावा रहता हूं कई तुम्हारी मज़े से मेरी चुना कर ट्रांस्मर नहीं हो जाए और मैं इस उमर में चुना कर जाना नहीं चाहता प्यूटी बजाना तो बात की बात पहले इस जगह की एहमियत को समझे अच्छा हुलिय यह क्या है यह फाई आर का रिजिस्टर है यह इसमें रिपोर्ट दर्श करते हैं आप देव कि नंदर जी मैं दो बार आपकी ट्रांस्फर रोक चुका हूं इस बार सीधा आपको जूनागर भेजूगा जूनागर जानते हैं एसीपी साब मुझे बार बार जूनागर ट्रांस्फर करने की क्यों दमगी देते हैं उन्होंने मेरे बाप की फाइल पड़ ली है और मेरे बाप ने डाकू भूपत को मरवाय था और डाकू भूपत का पोता मेरे लिए जूनागर में वेट कर रहा है अगर मैं जूनागर गया तो मेरे इस मैं सिर्फ जूनागर जाओंगा आओंगा नहीं अब आपका कामि बुझे करना पड़ेगा का का है है हाई मुझे जरा आगे तक छोड़ देंगे प्लीज हाँ बैठी ना आपकी तो गाड़ी है थेंक्यू थेंक्यू वेरी मॉच यहां से राइट ले लिजी हाँ हाँ मैंने तो राइट कहा था कोई बार याप मुझे कहा ले जा रहे है चुक्चाप बैठी रहे यह तो गलत गारी में लिफ ले लिए भाई साथ आप मुझे आगे उतार दीजे ना प्लीज वो वो देखे मैं आप मुझे साइट पर दीजे ना अज़े गब्राव बद अपना गर समझो चौड़े मुझे चौड़े मुझे चौड़े मेरी जियानि कहा जा रही है अज़ट भाई साथ छोड़े मुझे प्लीज मैं आपके बहन जैसी हूँ ना यह लेकिन मैं भी तो तेरे मर्दी जैसा हूँ ना तू नहीं मालेगा साले अरे भागके कहा जाएगी आज तो मेरा पच्छी सुआ रहे जुगली बनाऊंगा जुगली आप अरे वरे इनल मालेगा जुआते जहünde हईब गया तो मालेव अो! प्याँ! टूआते खुआते जुआते पर दो यां आप परी जे रां पुचाँ करता है पुचाँ पुचाँ सवीग मत मेर मार मेर मत मार सुजब इस रपके कसी ने मुचे रपके मत मार, तेरी दो, मत मगी आखो, आखो, चल्ड हीरो जी, हीरो जी, हीरो जी, हीरो जी, तेरा रुटियेंगो क्या हुआ वा, किते से टाइम पे एंट्री मारी, बेलकुल फिल्मों की तरह उन्हें किसे पता चला कि यहां रेप हो रहा था, बास भी खड़े थे क्या आप मेरी छोड़ी है, पहले यह बताए कि इस विराने में क्या कर रही है मैं, मैं यहां खुद नहीं आई, मुझे यहां पर लाया गया वो क्या है मैंने उसे लिफ्ट ली थी न, और चलो भवान जो भी करता अच्छे के लिए करता और पैसे भी हीरो एरोएन की तकराने की कोई ना कोई सिच्वेशन तो बनती है ना हर फिल्म में यह सिच्वेशन जब भी आई है हिट रही है, हिट रही है अच्छो चलो मुझे अभी फटा-फट घर चोड़ो और चल कर एक कप चाय पिलो और ममी से मुलाखार पर अक्ते सर्फिरी है सोच क्या रहे हो, चलो बाबा फिर कभी फरसुत में ऐसे मत करो, मैं गर कैसे जाओंगी लिफ्ट लेकी चलिया अरे यह तो जा रहा है ऐसा तो कभी नहीं होता मगर यह मोश तुझे आई कैसे बेटी अरे मा यह तो कमाल हो गया बिल्कुल फिल्मों की तरह एक लड़की सड़क पर किसी से लिफ्ट मांगती है इस गाड़ी रुकती है लड़की गाड़ी में बैठती है और लिफ्ट देने वाले उस आदमे की नियत बिगर जाती है और लड़की उसके इरादे को भाम जाती है माँ और वो गाड़ी से उतरना चाहती है कि उसने हाथ पकड़ा मगर यह सब हो रहा था तो तू वहां क्या कर रही थी वो लड़की मैं ही थी माँ फिर नई स्टोरी ए बगवान फिर एक जगह वो लड़की उस विलन के चंगुल से परच निकलती है विलन उसके पीछे भागता और भागते भागते एक जगह उसे दमोच लेता है फिर फिर एक वक पर एक हीरो की एंट्री कैमरे के सामने होती है और उसके बाद तेख धनादन डिशुम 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 उच उस विलन के छुटी कर देता है माँ क्या हीरो था यह तो भगवान नहीं उसे भेजा होगा नहीं तो आजम कहीं मूँ दिखाने के लायक नहीं रहते बिलकुल मा वरना कल की पेपर में हेडलाइन होती कि हेड कांसिपल देव की नंदर जर्मा की बेटी के साथ बला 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 अतकार तु यह हर करते करना बन कर दे वरना मैं एकभारों में चपवा दूंगा तेरा मेला कोई रिष्ण नहीं पैसा ना कीजिए अभी बच्पन है इसमें उमरी क्या है इसकी एकी तो बेटी है हमारी अरे एकी तो भूल की है मैंने 19 साल से एकी डायलोग सुनता आ रहा हूं तुमारा अभी तो मनी क्या है उसकी अभी तो मनी क्या है उसकी बेटी तुझे उस लड़के को घर लाना चाहिए था बड़ा अजीब लड़का था मावो भावी ने दिया मुझे वरना ऐसी सिच्वेशन में तो हीरो हीरोईन को जरूर घर तक छोड़ने आता है मुझे खुद बस पकड़के आना पड़ा मगर तु फिकर मत कर मा दुबारा फिर टकराएगा मुझसे अरे मा अभी तो उसे मेरे साथ गाने वाने भी तो गाने हैं करतो कि आनाए जसे मेरे सकते इन तो हीरो मेरे साथ टाने है मेरे वाने वानfa recreation करतो कर दो नर ऐसुद र machinery जुद च रस्वाने तो Может से ससे दो working मेरा दिल बॉला इल बॉला ना दान हमारे द्यार की बहा हुई सोया है तुम मेरा दिल कोला, कुकुरुकुरु, कुकुरुकुरु कैसे दिवान की दिवानी हो गई सारे दुनियास मैं बेगानी हो गई बचाने भी तरदी तेरी मरजी दिल से लदा के सु मेरा दिल बोला कुकड़कड़ू ना जान हमारे प्यार की रोगाओ ये सोया है तु मेरा दिल बोला कुकड़कड़ू आज नहीं करको तु मेरा हो रहा है साथे सक्थ रहना, खाना, वीरा खोना है आज नहीं करता तु मेरा हो रहा है साथे सक्थ रहना, खाना, वीरा खोना है जो प्यार में काम लड़के हैं करते वो लड़के करे कुड़ू मेरा दिल बोला कुकड़कड़ू कुखड़ू, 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 कुखड के लिए मन में उंभानी चाहिए प्यार की तरंग होनी चाहिए और पर शेक नहीं करते बेटी स्वारी तो पहले सुमद नहीं असर करना शुरू कर दिया तो अम यह क्या कर रहे हो मैं अक्सर आता हूं अच्छा अकेले नहीं मां के साथ लेकिन वह अलग आती है अलग क्यों वह यहां बहु मांगने आती है और मैं नौकरी आउव मांजी की मनव पूरी हो गई वहां तो समझा मिल ही गई मैं अपने सुमबा तुम्हारे नौकरे के लिए रखूंगे एक मेंट बहु मिल गई मतलब हां मैं क्यों पुझारी जी हमारी जोडी कैसे लग रही है नारी कितनी लज्जाहीन हो गई है राधे क्रिशन राधे क्रिशन सुना मैं कंछालरत बानों अधा तुम्हीं तुम के शचथ के वे संद्युआ की तुम हारा टेलीक डोल 활र्शा फोन करना मोज एक दोड़ी होन गतना अब कुछ अता मताछत पता टील फोन नमबर बहुए सस्के स्ट डून होरा बनी स्टेलेफ दूनचा है पुछ मरा थेविदर स्ट कर दो कर दो दोक्टर फॉरन लाज कीजिए बचाईए इसे मगर हुआ कि इसको पता नहीं कौन लोग थे गाड़ी मांकर गुचल कर चले गए बचाईए इसे डॉक्टर एक्सिडेंट का कीस है कुपता पुलिस्टेशन को फोन को दोक्टर पुलिस की आने तक यादमी मर जाएगा मगर इ देखो देखो यह इंसान है इसके अंदर भी जान है यह जान है यह जो तो तुमसे गलती हुई है उसे मानो हाँ मुझसे गलती हुई है एक आडमी मेरे सामने लहुलोँ कर वान था मुझसे घलती हूए उसे था हस्पिताल पहुचा कर उचह antisSON मुझ इसा नहीं करुना चाहता उस आदमी को मरने क необход छोड़ देना चीए था जैसी लोगों ने मेरे भाई कोच चंड दीया था ए마 different अगर मेरी जैसी गलती किसी और ने की होती तो आज मेरा भाई बढ़ता नहीं जिन्दा होता वो यह कहना तो मुश्किल होगा कि यह आदमी बाबा खान का था या मन्ना शेटी का जेरा तो इसका तेज़ाब से चला गया सर्थ वो दूसरी लाश किसकी थी उसका नाम मामन चौरासी है सर्थ पास की शांतिन अगर छोपड़ पटी में रहता है उसके रिष्टेदारों को खबर कर दी है सर्थ सिर्फ एकी बेटा है उसका जो कूपर हॉस्पिल में कोमा में पड़ा हुआ है उसके लिए दवाईया लेने ज अजय को बंवाईया फॉस्पिल में पॉस्पिल माईया अजय कर दो कि आ जाए जाए अजय को खुछ करका प्रका यहां थे तरुक्ता नियुकर को अभ़के लड़की कि तरह रोता सेज़ को बलाओ तरहिए उसके अभ़के लावर तेक मर जाएगा पुन सेटकूलाओ पूली निकाल दी है अब कोई खत्रा नहीं है लेकिन पैर में रॉन बिठाना पड़ेगा अब यह चल फिर नहीं सकेगा मतलब लाइफ में मुमंट नहीं तो कुछ नहीं सब नैचरल मॉमेंट है मॉनिंग इवनिंग नाइट फिर मॉनिंग सब टाइम टॉ टाइम रोलिंग होते रहता है आदमी को एक-एक मॉमेंट फेस टू फेस करना चाहिए तुमने मसुद के चेहरे पे असिड दाल कर बहुत बड़ा काम किया है अब पोलिस के मॉमेंट का दो अक्टबर गांधी जहेंती के दिन केरवाड़ी में कांस्टबूल शर्मा का पहला मर्डर 19 नौवंबर को अरेस्ट हुआ तीन दिन का रिमेंड और 23 नौवंबर को जमानत 26 जनवरी गनतंत्र दिवस के दिन शर्मा का फाइल बन इस पहले मुवमेंट के बाद साथ मर्डर बिना किसी फॉल्ट के हुश्यारी से किया बबा गवर्मेंट जाब मिलने का एज 25 साल पिरियड 30 साल और रिटार्मेंट 55 में मगर हमारे दंदे में ना जाब मिलने का टाइम फिक्स है ना रिटार्मेंट का माई तेरे को रिटार करता हूं ना मर्दों की तरह मैदान में पीड दिखा कर वापस आया हराविश साला बहुत बड़ी बड़ी बाते करता था अरे ये तो ऐसा मर्द था जो सिर्फ औरतों के अखाड़े बे लंगोटा बांग के उतरता इस हरामसादी की वज़़र से वा मनळाशेटी अपने सीने को ठोकता होगा ऐसी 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 ऐसे बोच्ता है कि भौठ खान से टकर लेगा हर आग जिसने उसको इस शहर में पहली रोटी खिलाए उससे टकरए क्या बोलता तुम मना, च्या बोलता तुमा, ये गोली बारी, ये खूंड कराबा, क्या मिले वन तुमको हिस्त है? इचिन तुम पाना? एए अंकल, मनना को सिखाने का नहीं, हमको सब पता है, इनको पूरा गुतुन्डू ये सब दन्दे के इंटरी से पहले मैं सब लोगों को फेस टूफेस बोलाता ये मनना, ये मनना, तरे समेचा मरला आतना, तुम सब को गूली मार दे गा, पागल हो कै तुम पागल अभी मुझ बंद रखने का नहीं तो माई तेरे को गोली मार देगा मन्ना शेटी एक ही बात जानता है क्राइम बोल्ड के हर चानल का रिमॉट कंट्रोल उसके हाथ में होना चाहिए अरे पार्वती वह मैंने ट्रांसवर रुकुआ है ता उसके पेपर कहां पे है वही नहीं क मुहीनि की तो शादी भी नहीए अब तक 6 2 9 0 2 9 यह तो जोधृष साब की घर का नमबर है् जोधृ साब की घर का नमबर मुहीनि की ड़री में और एदि है मेरी पार्सनल की आप भी नॉर्देह न लगन चौदी हाँ का नमबर तुम्हारे ड़री में कैसे आया तुन, मुहिरी, पड़के. हेलो, हेलो, विशान है घर पर, आप कौन बोल रही है, वो मैं, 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 वो, मैं समझ कई. विशार्, माँ कौन है तुम्हारा बैंका है कौन है माँ, पता नहीं, को वो है? हेलो.? क्या हाल है जयनी? क्यों तुम सोच रहें, का यहाँ मुझे से मिल गया है, हाँ हाँ! सब हो जाता है बस महबत का नशा सर चर जाना चाहिए मां पुरानी सहली है बहुत अची सहली है हाँ हेलो क्यों आंटी पास से खड़ी है क्या ने ने बैठी है तो क्या हुआ तुम उनको बता दो कि तुम अपनी जानेशी जाने जिगर जाने मन से बात कर रहे हो सुन देको, अपने ञाड़े जमाने के रफटार के साथ दौडानी होगी इसलिए फ्यूचர के प्रोग्रेस के बारे में ऐक एमर्जेंसी मीटिंग बहुत जरूरी है मा, एक बिक के पाना पूछ रही है वह बुक मैने कुछ देढ़ी है पता नही आप पता लगाता हूं बताता हूं मैं बताने की जुरूरत नहीं है मैं तुम्हें उसी जग मिलूंगी जहां आम पहले मिले थे वैसे ही बुक कोई लफ स्टोरी तो नहीं ऐसी किताब पड़कर ही तो इतना पसीनाता है क्यों अपना फटा फट फॉर्मूला काम आया कि नहीं कैसा फॉर्मूला देखो ना चन्द मुलाकातों में हम एक दूसरे के किते करीब हैं वरना यहां तो सालों लग जाते हैं नजरे मिलाने में हाँ कहती तो तुम धीगो आज के जमाने में यह सब चलता ही नहीं है आज चक्रा है दिल मिले गले मिले और चुमा चुमा देदे सुबा हुई शाम हुई दिल ने तुझ को या किया सुबा हुई शाम हुई दिल ने तुझ को या किया प्यार में तेरे पागल ने हाँ प्यार में तेरे पागल ने हर घड़ी हर पल या किया सुभा हुई, शाम हुई, दिल ने तुझे को याद किया प्यार में तेरे बागल ने हर धर हर पन याद किया सुभा हुई, शाम हुई, दिल ने तुझे को याद किया मैंने कभी ये सोचन था, प्यार में तभी होता है मैंने कभी ये सोचा न था प्यार में कभी होता है मैं हो कही मेरी जान कही दिल हसता कभी रोता है संग तुम्हारे बीते मेरे कल ने तुझ दोया किया सुबा हुई शाम हुई दिल ने तुझ दोया किया सुबा हुई शाम हुई दिल ने तुझ को याद किया चलने लगे जब ठंदी हवा थाम के दिल रह जाओ मैं अपना मिलन हो जल्दी हाथ दुआ में उठाओ मैं महर के बहारों में उड़ते आचलने तुझ को याद किया सुबा हुई शाम हुई दिल ने तुझ को याद किया सुबा हुई शाम हुई दिल ने तुझ को याद किया प्यार में तेरे पागल में हाँ प्यार में तेरे पागल में हर खड़ी हर पल याद किया सुबा हुई शाम हुई दिल ने तुझ को याद किया कि अब कुछ बात समझ में आई चौधरी साफ का नंबर मोहिने के पास क्यों था वो चौधरी साफ के बेटे विशाल के साथ का ना गा रही थी चलो इसे लड़का पसंद तो आया आखिर उमर भी तो हो गई है इसकी अच्छा जो कल तक बिल्कुल बच्ची थी आज अच्छानक उमर हो गई जय हो नारी मां मैं आपको सल्यूट करता हो अब आप जल्दी से चौधी साब से मिलकर शादी की बात कर लीजिए आखिर हो ना गुर्दिमार कहां वो एसी पी कहां में हैड कॉंसेल हम डोनों संब्दी बनेंगे सर पर पगड़ी बांगा गले मिलेंगे शादी की बात कर लो डैडी किसकी शादी डैडी आप शादी करेंगे अरे मैं तेरी शादी की बात कर रहा हूं यह विशाल के साथ तुने जो विशाल चक्कर चलाया ना उसका कुछ आगे पीछे का सोचा है या नहीं डैडी मुझे मालूम था कि मेरी प्रेम कहानी में मोड ज़रूर आएगा इसलिए मैंने अपने डैलक पहले से तैयार कर लिया ह प्यार अंधा होता है वो छोटे बड़े उंच नीच का फरक नहीं देखता और फिर ममी यह तो हर लव स्टरी में ऐसा होता है सेट करोडी मल की बेटी राधा हमेशा चोटी दर्दे के किशन से ही प्यार करती है ममी आपने वो सावन को आने दे पिक्चर देखी है नहीं बेटी मैंने तो एक पी फ्ल्म देखी है टार खेज़ा हो, टार बाव कर दो टारा हो। सब्सक्राइब कि अच्छ अच्छ आवास में बात मुझे तुम्हें देने का नतीजा देख चुपा हुए आई दिन जग्रापसाद आज पुलिस सेशन के बाहर जो कुछ किया आपने उसका मतलब समझते हैं अब सुनिये जाने दीजिए आखर बच्चा है तुम चुप करो तुम भी कुसूरवार हो इसे इस हद्ट पहुंचाने में डैडी जिस गाड़ी से वह बूड़ा आदमी कुछल कर मर गया यह वही आदमी जिसे मैंने पुलिस स्टेशन के बाहर मारा उस आदमी के हाथ में रिवाल है रिपूटेशन मेरे नाम का कुछ ख़्याल है कि नहीं को कितना ख्याल है डैड हमारा और इस घर का मुझे पता है माम मुझे बोलने थे डैड, आपको ख्याल सिर्फ अपने नाम और अपने पहचान का है देखो, देखो इस तश्वीर की तरफ, इससे आपका कोई रिष्टा है की नहीं ये आपका पड़ा बेटा विकास चौधरी दो साल पहले पुलिस को उसकी कुछली लाश मिली थी जिसे एक्सिदेंट किरार करके, पुलिस ले उस केस से चुटकारा पा लिया बोलिए डैड, अगर ये एक्सिदेंट था, तो पुलिस सब तक उस कार, उस ड्रैवर कर क्यों नहीं पता लगा सकी वो वैसे भी कैसी पुलिस, कैसा कानून जब पुलिस कमिशने को खुद, अपने बेटे की मौत का इंसाफ नहीं मिला, तो भला एक आम आद्मियों क्या इंसाफ मिल सकता है वो तेरा भाई बात में है, पहले हमारा बेटा है, ये बाप है उसके, जा, चला गया से मुझे आपसे कोई शिकारत नहीं, कोई शिकारत नहीं, आपकी मुश्किल समझती हूँ, आप इसकी बात कर, नहीं रेवती, पिशाल ठीक ही कह रहा है ये सच है के मैंने काफी हद तक अपने आपको इस घर से काट लिया है, वक्ति कहां दे पाता हूँ मैं तुम्हें इस शेहर की हालत दिन बदिन बिगरती जा रही है, कुछ गुंड़ा दाकते हमारे कानून और वेवस्ता के साथ खिलवार कर रही है मैं बोलता तो रहता हूँ, कि सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, सब कुछ कंट्रोल में है लेकिन सच तो ये है रेवती, कि सब कुछ हाथों से छूटता जा रहा हूँ मैं इतना उलज क्या हूँ, कि अपने बेटे की मौत तक को भुला चुका हूँ कर रहा हूँ सलाम चौदरी साथ सलाम मुलाका तो मैं अपसे आफिस में भी कर सकता था मगर आप जानते हैं कि मैं अपने मामले कानून के दाइरे के बाहर निप्टाता हूं अच्छा किया खान जो दाइरे के बाहर में ले हूं वरना इतनी बात कहने का मौका नहीं देता चौदरी साथ आपकी बिटे ने सरयाम हमारे आदमी को मारा है उसने अपनी गुंडा ताकत दिखाई है देखो मुझे पता है कि उसने किस आदमी को और क्यों मारा है हाँ हाँ जिसे मारा है वो पादरिया पुजारी तो है नहीं खूनी है खूनी तो निकाल दो उसके नाम का कागश निकाल दो मैंने तो कभी पुलिस को रोका नहीं क्यों और कोर्ट में गवाही अकेला विशाल ही तो देगा ना आप चलिए खान मेरे साथ कुछ कानून की पंदिशे हैं वरना तुम जैसों को तो गोली मार देनी चाहिए भून देना चाहिए मशिन गन से ख्यार अच्छा है चौदरी साथ लेकिन एक बात समझ लो ऐसे ख्यार जो बाते है न तो समझा अपना बूरा टाइम आ रहा है तुम्हारे दिन अब भर गए हैं खान मेरे हाथ तुम्हारे खिलाफ कोई सबूत ना भी लगे लेकिन जिस दिन तुम मेरी परदाश्ट की हद को चूगए उस दिन मैं तुम्हारा वो हशर करूँगा कि तुम्हें अपने मर्द होने की गलत फहमी दूर हो जाएगी है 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 खान का दिल बोलता है कि तुम्हारे साथ कोई फसना जरूर बनेगा और तुमने कैसे सोच दिया कि तुम्हारी शादी हो जाएगी मेरे बेटे से कि मुझे तो यह सब देव की नंदर शर्मा का किया धरा लगता है डिपार्टमेंट में तो तरक्की होनी पाई उसकी और अब मेरे बेटे से शादी करवाकर मेरा संधी बनना चाहता है मेरा संधी का संधी मैं उसकी ट्रांसफर करवा दूँगा जूनागर बेज़ूगा उसे मैं जुनागर नहीं जाऊंगा ये क्या हो गया है आपको सोतें जाकते हर वक्त जुनागर जुनागर करते हो मुझे तो यह कोई भूत प्रेद का चक्कर लगता है वालविस हाब से मिलकर थाव बहर खुश निदर आ रही है क्या हो गया ट्रांसफर हो गया अब तक तो लेटर भी टाइम हो चुकी होगी अग्वारी बजा सकता है मुझे यह बगवेट यहां के बारे में लोग कहते हैं इस साथ सोमवार आने से मनोकामना पूरी हो जाती है मैंने सोचा चलो आपसे एक सोमवार की भूल चुक हो सकती है इसलिए आज पिर से आई हूँ और मैंने कौन सा आपसे मोटर गाड़ी बंगला या हीरे जवारात मांग लिए मैंने तो सिर्फ अपना प्यार मांगा है क्या तो मुझे अपना नारी की आंचर में इतना सा सुक न हां तो मैं इस मंदिर में सर पटक पटक के जान दे दूंगी मैं तो मर जाओंगी लेकिन तुमारी इमेज खराब हो जाएगी और यह जो बेसिन के लड़ूं का भोग लगता है ना अरे तरस जाओगे एक लड़ू के लिए हां बस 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 और कितना धमकाओगी ने क्या बा प्यार में हो जाता है किया वहीं जो बॉबे में डिंपल को हुआ था और पाकिजा में मीना कुमारी को क्या बीटी प्यार माजी प्यार मुझे किसे से प्यार हो गया है यह बात सच है ना कि प्यार एक मंदिर है प्यार एक पूजा है सच है ना मां ब्लकुन सच है आपने भ करके कोई गुना तो नहीं किया किया कोई नहीं किया है यही तो मैं कह Bernard esteyum क्या मैं आपके कंदे से टिक सकती हूं हाहां शुर वो क्या है मांजि ऐसे मौके पर रोने के लिए एक कंदे की सक जुरुत होती है मांजी एक भारत्य नारी अपने मन में एक ही बार किसी की तस्वीर बिठाती है ना? हाँ बिलकुल तो फिर मैं कैसे किसी और से शादी कर सकती हूं आखिर मैं तो एक भारते नारी हूं ना हाँ लेकिन वह लड़का है कौन मेरे डाड़ी है तेव की नंदन शर्मा वह कहते हैं कि शादी नहीं हो सकते मगर माजी यह दिपार्टमेंट का मामला नहीं दिल का है हुम तुम्हारा केस तो भाई बहुत ही सीरिस है मेरी घर चलो सब ठीक हो जाएगा हुम तुम्हारा के सीरिस है हुम चाय बिना शक्कर के मुझे दो चम्मा शक्कर जाहिए हुम है हुम है हमारी अच्छा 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 बहु कैसी लगी है है तो खुबसूरत है हाँ अमें मांगे हुए कपड में हमेशा अच्छी लगते हुँ अ लेकिन ये कब और कैसे हुआ वीशाल की पसंद है अपनी देव की नंदन जी की बेटी है अच्छा अच्छा देवकी नंदन देवकी नंदन शर्मा वो अपने हैड कॉंस्टेबल जी इसे मैंने तो बहुत चोटी में देखा हूँ हाँ जी हाँ गोद में खेली हूँ आपके पिता जी बता रहे थे चलो विशाल ने बहुत बड़ा काम किया हमारा काम आसान कर दिया मगर है कहा हूँ अभे उल्लू के पठ्थे हमारी बहु को अब तक छुपागर क्यों रखा हुआ था हमसे चले आप इस शुपाम में देव ने होनी चाहिए क्यों आप देव की नंदन जी से मिलकर बात कर लीजिए करूं भी तो क्या करूं उसको समझाओ इसको समझाओ और पीट आए शर्मा जी यह सर इदर आये दर आपसे बात करनी है मुझसे सर आप आये दर बैठिये आगे नहीं पीछे बैठिये पीछे पीच्छे अधर जाएंगे हुआ कि मुझे आपसे यह उमीद नहीं थी देव कि नंदन जी कि आप ऐसे निकलेंगे लोगे बदली हो गया थार सर अबस हो गया ही समझो क्यों थार इशज बैरा कई कुसूर नहीं थे सब्सक्राइब अइस संथ्यसकी कॉप्त है बिलकुल बेवगी बैकुफ मैने के आपके दूने किदर कुछ कई हैंदुअ कि मारेगता है बहु हुआ तब तो हम संदी वाले है तो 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 कहां से करो मैं प्यार शुरू करने न दू मैं प्यार शुरू कह से करू मैं प्यार शुरू कोई जगा न खाली, भैका जल कहीं पिलाली तु ही बता मुझे मैं क्या करू करने न दू मैं प्यार शुरू करने न दू मैं प्यार शुरू घगरी जोने बाली, हाई ठाठल और ये लाली देखे दिन राज ये पहता, करते मेरी रखवाली तेरे रादो तेरे तु मैं तरू करने न दू मैं प्यार शुरू करने न दू मैं प्यार शुरू करने दू मैं प्यार शुरू और वादाना निभाना अरवादे पे आना और वादाना निभाना बाते बना के बनाती हो दिवाना मेरा जलाने को जी मुझको बुलाया यहां है दे दे मुझे प्यार तु बता दे छुपाया कहां है हदसे भी ज्यादा बेकरार हूँ तुरू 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 कहां से करू मैं प्यार शुरू करने न दू मैं प्यार शुरू कर दो कर दो कर दो कैसे बता तू जगा में प्यार वाली हाई कैसे बता तू जगा में प्यार वाली तू है धर नाणी और बेरे बाले धरकर से धरकर सलम होती नहीं है जुदा कभी मुझको कसम प्यार की दिल तुझ पे दूँगे लुठा अभी लोडार दिल से प्यार कर शुरू तूरू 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 कहां से करू मैं प्यार शुरू तूरू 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 कर दिल ते दू प्यार शुरू कगरी चोली बाली हाई का दिल और ये लाली देखे दिन राती ये पहदा परचे मेरे रखवाली तेरे ये ये ही मैं फिकार करू कहां से करू मैं प्यार शुरू कर दिल से तो प्यार शुरू मन्ना शेटी ने अपने अरिया से हपता उठा कर मेरी हुकुमत पर हाठ डाला है आज तीन बत्ती कल गोल वाड़ी और फिर काली चोकी हर जगा खुसना चाहेगा वो ये मामला दस हजार का नहीं नाम के वजन का मामला है ये बाबा खान मन्ना शेटी वजन वजन का बत्तम चामता है तू ये पैसा मैं अपने आदमी से बिजवा सकता था लेकिन मैने सोचा अभी टाइम आ गया पॉइंट टू पॉइंट पेस टू फेस टॉइंट टॉक करने का खान भाई ये अफ़ता इसलिए वापस करने आया हूँ क्यो इस शेहर में पहला टाइम हम तुमको सेट बोला इस शेहर में पहला रोटी और साथ प्रिट जपने नहीं जाते रिव़ालवर के माफिक रखे जाते तुम तुमसे मिली रोटी के लिए मैं ने भी कितनी बार मौट को फेस टुवेस किया कल दक दंदे में सब मोमेंट मेरा और नाम तुम्हारा आज नाम भी मेरा मोमेंट भी मेरा अगर मैं चाहूं तो तुम्हारा तक्ता ऐसे पलट सकता हूं ऐसे लेकिन पॉलिटिक्स और क्राइम में अपोजिशन नहीं तो मोमेंट नहीं कि खालवा एक बात तुम भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं अमारे दंदे में जो बारी पड़ता है वह इच हुकुमत करता है कि उन्नों इसके एक एक कादमी को चुन-चुन कर मारना शुरू करो कर फुमत कर छूँ कि इस खेल की शुरुबाद करने के लिए तूने मजबूर किया मुझे शेटी अपने आद्मियों को गिंकर अभी से उनको दफनाने के लिए जगा और जलाने के लिए लकडी का बंदोबस्त कर लो खान बाई मुर्दे का मुंदन कर देने से वो अलका नहीं हो जाता दो चार आदमी को मानने से पन्ना शेटी का मुवमेंट ब्लाक नहीं होता मैं चाहू तो तुमारा मुमेंट अभी ब्लॉक कर सकता हूं लेकिन एक दिन खान पर उठने वाला वार तुने खुद पर लिया था आज तेरी जिन्दगी बक्ष कर मैंने वो करजा उतार दिया है और फिर तेरा जिन्दा रहना भी बहुत जरूरी है क्योंकि मैं टू मैं और पावर तू पावर का मतलब भी तुम्हें समझाना है हलो कमिशनर सा को दीजिए यह वो सो रहे हैं रात को देर से आये वो किसी पार्टी में गये थे हूँ बहुत थक गए होंगे ना ठीक है मैं बात में बात करता हूँ यह आपरेशन मुश्किल जरूर है मगर हम कामयाब होंगे और हमारी कोशिश यही होगी कि हम उन्हें जिन्दा पकड़ सके पुनु जाडिया ने अपने बयान में इन्ही लोगों के नाम लिये हैं खतरनाक और शातिर मुझरिम हैं बैरिकेट साथ और ग्यारा से हवलदार सालवी और पांड़े की रिपोर्ट के मताविक यह लोग चंबूर के इस हिस्से में छपे हुए हैं विजे यह सर्व पूरी नाकाबंदी के बाद इस हेरी की तलाशी शुरू कर दो राइट सारे होटल रेस्टोरेंट धाबे दुकाने क्लब्स जुए खाने सब जगा अच्छी तरह से चान मारो क्या पोजिशन है अब सर जस जगी की हमें खबर मिली थी वहाँ पे तला लागा हुआ है कि इस तुम गुप्ते के कांटक्ट में रहो और मुझे साथ तीन और दो की रिपोर्ट देते रहो हो कि सर तोड़ दो यह ताला यह सर कर तोड़य सो मुझा यह जोड़ हो कि रūs को एस को ऑज़ कर दो इस झो मैं अउसे दो उट्ट होट आओए हमच ईजड़ि करें लगे घुक्त टैंश我们 हो आजड़िस हम आजड़िस हम आजड़िस हम आजड़िस कर दो पर फंक पेटाल Спिर क touchdown बड़ा हैं स्द пошत रेचैज हूक कि लिए छिए वायाच微 बड़ा मिस्टर चौदरी, यह छोटी सी बात नहीं है, यह सब आपके जोश और नासमजी का नतीजा है, मुझे पता है, यह सब क्या हुआ है, मुझे पता है, और मुआफ कीजिये, मैं अपना काम आप से बेहतर जानता हूँ, मिस्टर चौदरी, आवाज मत दबाईए मेरी, मत दबाईए मेरी आवाज, पूरा शहर खून खराबे और देशत में डूबा हुआ है, आज एक आदमी को घर लोटने में देर हो जाती है, तो उसके घर वाले उसकी जिन्दगी के लिए दौाएं मांगते है, यह आपके लिए शान की बात होगी, लेकिन मेरे लिए शर्म की बात है, क्योंकि मुझे अपनी ड्यूटी और अपनी पोजीशन का ख्याल है, आप जब अपने घर में रात के नशे का खुमार उतार रहे थे, तो मैं अपने सिपाईयों के साथ उनकी गोलियों का सामना कर रहा था, मुझे य विल्मों के प्रीमेर पर जाकर हीरो हीरो उनकी बगलों में घुजकर तस्वीरे खिजवानी चाहिए, मिस्टर चौधरी, यह सब मेरे परसनल मामले हैं, आपको मालूम नहीं है कि आप कितना नुकसान उठा सकते हैं, तो क्या कर लेंगे आप, ज्यादा से ज्यादा मेरी ट हौसला रखिए, हमारी सारी पुलिस फोर्स आपके दुख में शामिल है मिस्टर चौधरी, पुलिस के नाकाम होने के क्या वज़े हो सकती है, क्या चार अपराधियों को पकड़ने के लिए 20 लोगों के पुलिस फोर्स क्या कमपड़ कही थी, क्या उनके पास आप से ज्यादा अच्छे अथ्यार थे, आप जवाब चाहते हैं, तो मुझे बोलने क मौका तो दीजिए, इकबाल को जब गोली लगी, तो आप उससे कितनी दूरी पर खड़े थे, क्या मतलब है तुम्हारा, मिस्टर चौधरी, क्या ये सच है कि उनकी गोलियों से डरकर, पुलिस भाग खड़ी हुई थी, देखो, देखो कोर से ऐसे, तुम क्या समझते हो कि 1419 रुपे और 70 पैसे की नौकरी के लिए इसने अपनी जान दी है, नहीं, ये अपनी ड्यूटी को अंजाम देता हुआ मर गया, क्यों, क्यों तुम्हारे कैमरे की आच ये सब किस नहीं देख पाती, तुम्हें सिरफ हमा देख पारी कोरबानीं नहीं। पूच्वो अगज्टे से, पूच्वो, क्या खोए है इसने, पूच्वो ने क्या खोया है 수गया लोगों ने, तुम्हें सब लोगों को सिरफ बाताय बनानी आती हैं। ल変 में। मिस्टर चौधरी आपको इस कंडिशन में किसी भी तरह का तनाव लेना नहीं चाहिए आपको कम्रीट रेस्ट की जरूरत है ऐसा भी क्या हो गया है मुझे आप डॉक्टर लोग मी बस कुछ माना भी कीजिए ना जब डॉक्टर खुद कह रहे हैं अच्छा तो मैं चलता हूं थैंक यू रोग जो अविशाल पापा को देना जी एक मिनट पापा का फोन हां है अलो विजे यहां सार बोलो विजे सर मेरा शक्स ही निकला ठाकर उन लोगों के साथ मिला हुआ है अर्यू शूर जी यहां सर उस दिन के ऑपरेशन में हम नाकाम इसलिए हुए थी सर अचान मैं अभी पहुंचता हूँ राइट सर ऐसी हालत में आपका जाना क्या बहुत जरूरी है अर्यूरी है डार जब डॉक्टर अंकल ने आपको मना किया हुआ तो आप क्यों जाके उदर नहीं बेटे ऐसे वक्त में मैं बिस्तर कैसे पकड़ सकता हूं सारे शेर की नजरें ठि अच्छा को है वो सामने प्लीस सर मुझे गत्ती होगी मुझे माफ कर दो सर प्लीस सर मुझे माफ कर दो तुमने हमारे डिपार्टमेंट को वह दाग दिया है जो खान जैसे सेक्रों सेपाईयों का खून भी नहीं दो सकता प्लीस की वर्दी की तोहीन की है तुमने खून किया है उसकी मर्यादों का इसी हॉस्पिटल ले जाओ तीजाब साली शरद जी माल गोड़ा उनमें रखवा दो ठीक है खान भाई बोलो डॉक्टर देखिए उसकी जान नहीं ले सकता मैं डॉक्टर हूं खुन नहीं कर सकता मैं ऐसी ही ना डॉक्टर विकास चावधरी ने बोली थी मुझे पलीस को पंचनामे के लिए उसकी ला पंचनामा भी मैं करूंगा और पोस्ट मार्टम भी देखिए देखिए मेरे 15 साल के क्या होगा यह बात खुल गई तो मेरी डॉक्टर तुमने अगर ठाकुर को नहीं मारा तो मेरे एक इशारे पर मेरे आदमी जान ले भी सकते हैं और जान ले भी सकते हैं कि तुम्हें कुछ नहीं होगा डॉक्टर चिनाल वो होती है जो पकड़ी जाती है तो स्मार्टम रिपोर्ट में ठाकुर की मौत तुमारे हाथ तो नहीं चौधरी के मारने से होगी हेलो, हेलो, गॉंपी टाइम्स हा मैं प्रस रिपोर्टर सकते ना बोल रही हूं एक हैडलाइन नीजे कलके इश्यू के लिए एसीपी चौधरी ने जिस सब इंस्पेक्टर को पीटा था उसकी डेथ होगी है होस्पिटल में एसीपी चौधरी के हाथ हो इस्पेक्टर की बाथ अरे चौधरी खा गया ना मेरे महरत को मा डला ना तुने उकसे तुमने क्यों आजग किया तुमने अपने सीने पर गोली क्यों नहीं खाई क्या कुमने मेरे सुहाग को जाना पूला क्यों थैसे पालूंगी मैं अपने बच्चे को कैसे कहां सुलाओंगी मन के लिए खादा क्या करूंगी मैं भाला क्या थैसे जाने नवाब दो जादरी में क्या थैसे ममा, ममा, ममा हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है करने दो नैनो को बाती करने दो नैनो को कि अठाइब है कि अधर ना यह वह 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 वायल कि सांसों में है गीत मिलन के सांसों में हैं गीत मिलन के धरकन ले अंगडाई सांसों में हैं गीत मिलन के धरकन ले अंगडाई मैं तरही बाओं की गल्या, मन में आशाओं की तल्या, खिलने दो ने नूप। बाती करने दो ने नूप। बाती करने दो होटों से जुना कह पाए, खामोशी हो हो कहने दो नेनों को बाती करने दो नेनों को बाती करने दो क्या सोच रहे विश्रा कुछ ने कुछ भी तुनी सोच पा रहा हूं सब कुछ देख रहा हूं कुछ देखना पड़ेगा सब ठीक हो जाएगा विशाल अंकल घर आजाएंगे और सब कुछ पहले जैसे हो जाएगा यह बात मैं अपने आपको क्यों नहीं समझा पा रहा हूं मुझे क्यों लगता है कि कि जैसे कि किसी लड़ाई की शुरुवात है यह कि अपना पाव रख दिया और मैं डस्ता जा रहा हूं टेस्ता चला जा रहा हूं टेस्ता जा रहा हूं चौद्रे ने जब ठाकुर के उपर हाथ छोड़ा तब और कॉन-कॉन लोगते वहां उनके बैयान उन सब के बैयान में भी ठाकुर के पीटे जाने की बात है और पोस्ट-अमोटम की रिपोर्ट में मौत की बज़े उन चोटों को ही बताया गया है हां टॉक्टर गोकले ठाकुर की मेडिकल रूपोर्ट तयार किया आपने यह सर वह पेपर्स मैंने इस फाइल में फाइल कर दिये हैं मिस्टर ठाकुर को ऐसी की बीमारी थी ही नहीं अईसे चौदर की तबित किसी हैं उन्हें हॉस्पिटल में कुछ दिन और रखना पड़ेगा गुड इनिंग सर शेटी बोल रहा हूं बोलो शेटी क्या बात है सर एक गुंडे के हाद एक गुंडा मारता है तो बात सौंज में आती है एक पॉलिस वाला पॉलिस को मार दाले यह बात सौंज में नहीं है सर हाँ मगर इस मामले में तुम्हें सर खपाने के क्या जरूरत है भाई सर नहीं कुछ भी नहीं शेयर में इस मॉमेंट पर बहुत चर्चा चल रहा है नजर रखना पड़ता है ना साहब पॉलिस वाले हम पे नजर रखते हैं पॉलिस वाले पे अगर हमारे लाइक कोई सर्विस है तो बोलना साहब येस मैं में स्टर चौदरी से मिलना चाहता हूं देखिए हमें उपर से और्डर्स मिले हैं उनसे कोई नहीं मिल सकता क्या बात कर रहे हैं आप मैं उनका बेटा हूं मुझे कोई नहीं रोक सकता देखिए अगर आपने जबर्दस्ती की तो मैं आपको औरेस्ट भी कर सकता हूं इसलिए हलो मिशाल कैसे आना हुआ अंकल मुझे डैडी से क्यों नहीं मिलने दिया जा रहा तुम समझते नहीं हो कि उनकी तब्याद ठीक नहीं इसलिए उन्हें अस्पताल में रखा गया है और डॉक्टरों का कहना है कि उन्हें किसी से न मिलने दिया जाए देखो बेटे ठाकुर की मौत ने उनकी दुमा की संतल उनको काफी सद्मा पहुचाया है ठाकुर की मौत एक हादसा भी तो सकती है अगर मिस्टर चाधरी इस केसे बच जाते हैं तो सबसे ज़्यादा खुशी मुझे होगी और हमारा डिपार्टमेंट भी एक बड़ी बदनामी से बच जाएगा बदनामी तुम खुद को परिशान मत करो एक तो दिन में सब ठीक हो जाएगा क्या हुआ विशाल वो ठीक तो है ना और कितने दिन रखें यूने होस्पिटल में मुझे डैडी से मिलने दियागा मा क्यों तुम देशाय से मिलकर बात तो करो विशाल मिला था देशाय साब से उन्हें टैडी की फिकर नहीं अपने डिपार्टमेंट की फिकर है कहरें सब ठीक हो जाएगा अब बोलिये खान भाई क्या करना इस चोधरी का मैं इस केस को दोनों तरह से लर सकता हूं समझ रहें न मैं क्या कह रहा हूं चोधरी को ठाकुर के कतल के जुर्म में उम्रकेद भी दिलवा सकता हूं और उसे कोट में पागल भी साबित कर सकता हूं बस आप बोली करना क्या है इस केस में किसके मुझसे क्या बुलवाना है कौन से दबतर से क्या चाहिए मुझे सब बता दो मैं कोट के बाहर का संभलता हूं और तुम कोट के अंदर का का चाहदरी का इस हास्पिटल में पूरे दर से कहां दो के डाक्टेट मैंने फाइल देखे इस केस में मुश्किल है तो कही है फिर भी मैं कोशिश करूंगा कुछ भी कीजिए वकीक साहब कोई रास्ता तो जरूर निकलेगा आपका बड़ा हैसान होगा हम पर खान बोल रहा है हूं ठीक है ठीक है मैं देख लेता हूं देखिए इस केस में कुछ हो नहीं सकता ये केस बहुत ही कमज़ूर है मैं क्या कोई भी वकील इस केस में हाथ नहीं डालना चाहेगा ऐसा क्यों क्या रहे हैं आप तो कानुनी तरीकों से वाकिफ हैं यहीं तो पेशा है आपका फिलहार उन्हें छोड़ा लीजिए फिर केस लड़ लेंगे हम इन दिनों की तव्यत पी कुछ ठीक नहीं है घर पर परिशानी समझता हूं लेकिन मैं कुछ कर नहीं सकता हूं मुझे माफ कीजिए चल माख चल यहां कुछ नहीं हो सकता कुछ नहीं हो सकता है कि अलो कौन हो तुम पीटर भी कोस्ता कि अपके पास शेक्स्पीर के कोई बुक होगी क्या शेक्स्पीर कोई बुक आप देखे ना मैं आपको पढ़के लुटा तुम आप गलत जगह पे आगए हैं जाए खार छोड़िए मेरी जबान बहुत साफ है इसिंट इट माइस पीच इस बेरी मेरी गुड है क्या लगता को मेरी बाचीट से मैं पीटर डिकोस्ता हो सकता हूं कि नहीं दरसल मैं पीटर डिकोस्ता वह लए यूसुफ कुर्रम नाम है मेरा अबलदार कामत कि सो रहे थे क्या जाओ जाकर किसी को बला करना ओ इन्हें सही जगह पर लेकर जाए सिग्रेट आप ये प्रांड ने पीपे ओओ मैं आपकी माची सिंसमाल कर लो है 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 हैंक यू है है मेरी सिग्रेट का है मेरी सिग्रेट का है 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 मेरी सिग्रेट ने चाहते हैं है कि उपटर साब मेरे बच्चे को बचा लेजिए उसे खुन ने चड़ा तो वह मार जाएगा जो सर खा रही है आप जब खुन का इंजामों का तभी चलेगा बच्चा लेजिया उसे बच्चा लेजिया डॉक्टर यह कोई तरीका है बात करने का इन्हें अच्छी तरह से समझाएए ना देखिए आप बैठ जाएए यह इंद्जाम कर रहे हैं बैठिए मिस्टर चोजरी मैं आपके इंट्रोड़क्शन करवा दूँ डॉक्टर रस्तोगी डॉक्टर गुप्ते डॉक्टर सहाय और बिलकुल आपके सामने डॉक्टर खान हेलो आप लोगों ने क्या तमाशा बना रखा है यह आदमी तो कल पागल बनकर मेरे कमरे में घुशा था टीकॉस्टा टीकॉस्टा से खुर्रम और खुर्रम से डॉक्टर खान बन गया रिलाक्स मिस्टर् चौदरी रिलाक्स पानी लीजिए और कफी मुझे कब दी गई देखिए मिस रुबीना अभी भी कॉफी लिया आपके पीछे खड़ी है ये औरत कल इस डॉक्टर के साथ जबड़ा कर रही थी अपने बच्चे को खून दे लाने के लिए इस अब क्या हो रहा है क्या मुझे पागला बनाने की कोशिश की जा रही है मेरा तुमाशा पर आया जा रहा क्या मैं आप मैंसे किसी को नहीं बख्षूँगा आप सब लोग इस साधिश में साजयदार हो यह आप लोगों के लिए ठीक नहीं होगा मैं कहा हूं ठीक नहीं होगा वाइस इन्हें इनके कमरे में ले दाओ कि अब बढ़े मैं ख़रकता हूं इस के बगार सकता हूं कि यह क्या हो जी सोड़ी उपिर थोering ड़नी ओन तुम मनtha कोरण है कमिशनर साहे चाधरी साहिब कर दो पहले सी जानता है कि तुम्हारे साथ कोई पसाना जरूर बनेगा थाकुर को अस्पताल में मैंने मरवाया कि यह तो ने खुन करवाया थाकुर का तुम्हें बड़ा फक्र था ना अपने कानून पर अब उसी कानून से बाबा खान तुम्हारी सही पहचान कराएगा मैं तुम्हें बताऊंगा कि कानून का हर मोहरा मेरे इशार उपर चलता है कोट में सिर्फ इतना ही सावित नहीं होगा कि ठाकुर का खुन तुम ने किया बलके तुम सर्फिरे और पागल हो यह भी सावित हो तुम्हारे इसी गरम खुन ने तुम्हें दबा कर दिया चौत्री मैं चाहता तो तुम्हारे बड़े बेटी के तरह तुम्हें भी लेकिन मैं तुम्हें मारना नहीं लंगडे खोड़े के तरह बिठा देना चाहता हूं मेरे बेटे का खुनी तु है तुने मेरे बेटे को मारा हां मेरे कहने पर मन्ना शिती ने काड़ी के नीचे कुछला था उसे मैंने मरवाया था तुम्हें तुम्हारे तरह सच्चाए के पंदे में करदन दिने का बड़ा शौक था एक जूथी रिपोर्ट तैयार करनी थी कंगा कर दिया उसनक लिपर हमजाद है तुम्हें मेरे संदगी केयर मैं तुम्हें कर दिया है चौदर तुम्हें गुछ्सा करने की इंजाज़त नहीं तो इसे इन्हें आराम की जरूरत है और कल तुम्हें कोट में बित जाना है कानून के कुछलों खरीद लेने से तू कानून की सच्चाई को नहीं मार सकता। कानून की छट के नीचे सच्चाई का एक कुना हमेशा महफूज रहता है। तेरी जीत की खुशे बहुत दिन तक नहीं ठिकेगी खान। तू सुन रहा है ना खान। पिछले 25 सालों से नहायत इमानदारी से मैं अपनी ड्यूटी ने भारा हूँ यूर अनर। मैंने अपने फर्ज की खातिर कभी अपनी जान तक की परवादे ही की। पीस यूर बार अपनी जान को जोखों में डालकर मैंने खत्रों का सामना किया है। यह देखिए औरॉनर। देखिए यह गोणियों के निशान उस बात का सुबूत है। अपनी वीर्टा और सहस की कुछ मिसालें भी पेश की हैं। लेकिन यह उस दौर की बाते हैं जब इनकी दिमागी हालत बिलकुल दुरुस्त थी। मगर अपसोस। पिछले कुछ सालों से जब से इनका बड़ा बेता एक हाथसे में मारा गया। इनका दिमागी संतुलन पूरी तरह से बिगर चुका है। यह सूटेर। खिलस है। मेरे डाड़ी को फसाए जा रहा है। आप बैठ जाएए प्लीज। अदालत की कारवाई में दखल मत दीजी। विशाल प्लीज। मिलाड। एक तरह से मिस्टर चौधरी के हाथों सिर्फ एक इंस्पेक्टर की मौत हो जाने से पुलिस डिपार्टमेट एक बड़े कलंग बड़े नुक्सान से बज़ गया। वरना इससे बड़ा भी कोई हाथा हो सकता था। मैं कहता हूँ ठाकुर मेरे हाथों से नहीं मरा यूरॉनर। मैं अदालत को कुछ और भी बाते बताना चाहता हूँ। मिलाड। पहले दी मिस्टर चौधरी से छोटी मोटी हरकते होती आई हैं जिन पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। लेकिन पिछले दिनों पिना किसी ठोस प्लानिंग के अपने 20 जवानों को लेकर मिस्टर चौधरी एक पॉब्लिक लेस्ट पर खतरनाक अपरजियों से भिर गए। और इस ऑपरेशन की बारे में इन्होंने कमिश्टर मिस्टर देसाइड से भी सला मशुरा करना ठीक नहीं समझा। यही नहीं मिलोड उस भीर भरे इलाजे में इन्होंने गोली भी चलाई जिससे आम पबलिक में से दो लोगों को गंभी रूप से चोटे आई जिनका इलाज चल रहा है। और तो इस हाथसे में नौजवान कॉंसेबल खान को भी अपनी जिंदगी से हथ दोना पड़ा। इनके जुलोन की इंतहा तो तब हुरी मिलोड जब इन्होंने एक और सब इंस्पेक्टर ठाकुर को पीट पीट कर मार ड़ा। जब यह थाकुर को पीट रहे थे तो इंस्पेक्टर शर्मा मा मौझूद थे। मैं उन्हें बतोर गवा बुलाने की इजादत चाहूँगा। इजाज़त है। इंस्पेक्टर शर्मा। मिस्टर चौदरी ठाकुर को बेरेमी से पीट रहे थे। आप मौझूद थे वहां। जी हाँ। मैं मौझूद था। लेकिन ठाकुर को इतना नहीं पीटा गया। जिससे उसकी मौत हो जाए। मुझे तो ठाकुर की मौत की कोई और वज़ा लगती है। आपको लगता क्या है यह मैं नहीं पूछ रहा हूँ। आपने देखा क्या है वो बताइए। सब्सक्राइब मैं क्या कह रहा हूँ। हाँ तो ठाकुर को जब इस हद तक नहीं पीटा गया था तो फिर उसे अस्पाल ले जाने के ज़रूत क्यों पड़ी। यह तो आप बांते हैं ना कि उसकी आहलत देखकर आपको भी लगा कि उसे अस्पाल ले जाना चाहिए। जी अब आप जा सकते। मिलोर्ड मैंने अदालत के सामने सारे आहलात लगती है। और मिस्टर चौदरी की मेडिकल एग्जामनेशन रिपोर्ट भी पेश कर दी है। जिसे डाक्टर ठक्कर ने तयार किया है। जिसके अंदर बस। बहुत हो लिया यह नाटक। बंद करो यह सब। बंद करो। मिलोर्ड यह रिपोर्ट जूटी है। यह डाक्टर ठक्कर भी जूटा है। बिका हुआ है। यह सब बिके हुए है। मुझे उस हस्पताल में लगातार पागल बनाने की कोशिश की गई। एक ही चहरे को दो तरह से मेरे सामने पेश किया गया। पहले आदी रात को मेरे कमरे में पागल आता है। और फिर दूसरे दिन उस ही पागल को डॉक्टर खान बनाकर मुझे इंट्रोडूस कावाया जाता है। एक और अपने बच्चे के लिए खूल मंगती है। वो डॉक्टर से चगडा करती है। और दूसरे दिन वही औरत नर्स पनकर मेरे सामने आती है। यह सब मुझे पागल बनाने का तरीक है नहीं। यही है वारत। विलॉट यही है वारत। इस वार वकीर बनकर आई है। विलॉट। मिस्टर जोजरी की यह हरकत अधालत मिले सबसे बड़ा सबूत है। यह लायर मिसेस गुपता को नर्स बताते। हो सकता है। यह मुझे किसी मंदर का पुजाली कह दें। और आपको फिल्म एक्टर्स दिलिक कुमार यह धर्मेंदर। ओर्डर ओर्डर ओर्डर। यह अभी है। अग शायद आप यह कहेंगे कि यह होलदार पहीं सागल है जो मादमें डॉक्टर बना। ओर्डर ओर्डर। मिलॉर। यह सब नाटक है। इस चक्रवियू की रजना बाबा खान नहीं की है। और मैं उसकी गुंडा ताकत को खत्म करना चाहता था। मैंने सब इस्पेक्टर ठाकुर पर हाथ इसलिए छोड़ा। क्योंकि वो बाबा खान से मिला हुआ था। और हमारे आपरेशन के नाकाम्याब होने की बज़ा भी ठाकुर ही था। जिसे बाबा खान ने बाद में हस्पताल में मरवा दिया। ताके वो इल्जान भी मुछ पर आ जाए। और यही नहीं मीलॉर। मेरे बड़े बेटे की मौत की जिम्मेदार भी बाबा खान और शिक्टी है। यह बात मैं अपने परिवार की माजूदगी में कोड को नहीं बदाना चाहता था। अब अब अधालत भी अगर बाबा खान के शर्यंतर में शामल होकर मुझे जूटा मानती है तो। मिलोड। मिलोड। क्यों इस हद तक परिशार किया जा रहा है मेरे पती को। मैं उन्हें क्या कुछ नहीं किया अपने पारिक के लिए। अपनी चाहत पको खत्रे में जालत कई बार। और आज इस बड़ी अधालत पेस करा। मिलोड। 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 जैसे की इनके बड़े पेटे विकास की मौत के एक हफ्ते बाद यह मुझे किसी फिल्म की प्रेमिर में ले जाना चाते थे मैंने सुचक हैर्ब। इस हदसे को बुलाने के लिए यह बाहर जाना चाते हूंगे। यह आदालत की मर्यादा को निभाईए जब आपको बुला कर पूछा जाए तब आपको बुली मिस्टर देता है जी हाँ एक दिन मेरे घर पर मेरी बच्ची को की करियर की कहानी सुनाने लगा किसके शहर से कितने सालों में कितनी बार ट्रांसफर हुआ मिस्टर देशाई ही हो सकता है आपकी बच्ची इन से बहुत जादा हिली मिली हो इनकी बातों में तिल्चस्पी ले रही हो मेरी बच्ची सिर्फ दो साल की है इसके बाद मैंने इन पर नज़र रखना शुरू किया अपने ऑफिसर्स को आगा भी किया कर दिल्चस्पी इस बातों मैंने टीजिए बच्ची गुच्ची बच्ची कि बच्ची ऑनकी कुच्ची बच्ची इस पाल英 प्रोग से घ्म अवच्ची साल । जजत नपकत कर दो जोे दोज सुन है वोges! कि अग्वार तो कि अग्वार मिस्टर चौधरी की मेडिकल रिपोर्ट से यह साबित हो गया है कि मिस्टर चौधरी का दिमागी तबद्दु बिगड़ गया है लेहाजा सरकारी खर्चे पर इसी अच्छे डॉक्टर की देखरेग में उनका दिमादी इलाज राज़ा है कर दोल्जल जाज़ा है पर पर फोटे न है जाँ पोटे नाँ पर इंदे मिस्टर चोट्री बाबू, दर वाज़ दे वाज़ दे वाज़ दे वाज़ हमारा बेटा, बिल्कुल ठीक है अब कहते हैं जूट जाएगा हो कितना गर्व था ना आपको अपनी सच्चाई, अपनी एमानदारी पर खुब अन्जाम दिया अपने अपने फर्स को कितने मेडल, कितने तमगे चुटा लिये आपके आप अपने बहादुरी के नाम लाते रहें और मैं सजाती रही घर को अपने घर को खुजगर को जो आज मुझे काटने को दोड़ता है आपके फर्स ने मेरा सब कुछ तो छीनिया कितना सुक मिल रहा है ना मुझे आज आपकी यह हाले देकर विशाल को कोट में वो सब नहीं करना चाहिए था रहेवती आपको अपनी विशाल का घुस्सा करना जायज नहीं लगा भरी अदालत में आपका मजाख बनाया गया आपका बेटा जो आज आपके बराबर का हो चुका है वो यह सब कुछ तमाशी की तरह देखता रहता अगर वो वहाँ देसाई को मार भी डाता तब मैं उसे ठीकी मांती मैं उसे ठीकी मांती और कितने इंत्यान देने होंगे मुझे आपकी पत्ती होने का और किसना मुक्तार करना होगा मुझे आप सारी जिंदगी से स्कानून की दुहाई देते रहे वही स्कानून आज तहर बनकर मेरी दुनिया में तूट पड़ा मेरी बीटी को मेरी बीटी को साले, उने समाले पे हाद उठाता है करता है लाट। याट। कि वाट। याा गुंडा गर्दी स्थ तेर को आती है, हाँ? साले, तेरा कभी मुझ जैसे से वास्ता नहीं पड़ा ना? यह शुरुवात है, साले? सुरुवात, जब तक तेरे करम खुम को ठंडा नहीं करूँगा, कॉट की तारीक नहीं पड़ेगी! मिस्स चाधरी? देसाए, यह मत समझना कि मैं कोई फर्याद लेकर आई हूँ तेरे पास, मैं तो तुझे आगाह करने आई हूँ, कि तेरी बर्बादी का वक्त अब आ गया है, और अगर विशाल मेरा बेटा है, अगर वो मेरा बेटा है, तो तेरी जेल की सलाहें उसके छू भर लेने से तार-तार हो जाएंगी, और उसके बाहर निकलते ही, तुझ जैसे कई पापियों के जिंदगी के फैसले होंगे, देखे मिस्स चौधरी आप, हमारी जिंदगी तो तुनियासों के सहलाब में डुबो दी, अब अपनी दुनिया की तरफ इस बढ़ते हुए तुफान को रोक सकता है तो रोक ले, हाँ दिसाए हाँ, मैं रमा कांच चौधरी की पत्नी और विशाल की मा, आज इस जंग का एलान करती हूँ, कि दिसाए है, हाँ ऑाँ, कि अरान की चाँ, कर दो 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 कर झाल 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 एक विशेश सूचना विशाल चौतरी जिसे कौट में पुलीस कमिशनर के उपर हाथ उठाने के जुर्म में गिरफदार किया गया था पुलीस की हिरासत से परार हो गया है। पुलीस विशाल की गिरफदारी के प्रयासकर ही रही थी कि इसी बीच ठाने मेंटल असाइलम से श्री रमाकान चौतरी भी भाग निकले। श्री रमाकान चौतरी पुलीस विभाग में एक उच्च पद पर आसीन थे। पिछले दिनों उन्हें अयोग य ठहरा कर पद से हटा दिया गया। ठाने मेंटल असाइलम में उन्हें दिमागी इलाज के लिए रखा गया था। विशाल चौतरी या श्री रमाकान चौतरी के बारे में कोई भी सूचना यदि किसी को मिले तो वो तुरंद नजदी की पुलीस ठाने में खबर करे। सूचना समाप्थ हुई। प्रेशन रुपान। प्रेशन रुपान। प्रेशन रुपान। यह लो बात करो। तुम्जे निमासते। मैं कुछ भी कर सकता हूँ। एक पागल कुछ भी कर सकता है। पागल खून भी कर सकता है। तुम्हें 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 जाकर मंगकरू सब्क्राइब मुझे चौड़ दो मुझे उसका नाम बताओ मुझे चौड़ दो किसने मारा आता जाकर को मैं पताती हूं पताती हूं अगर चौधरी लायर गुपता तक पहुंच सकता है तो वह डॉक्टर विवे को भी ठूंडेगा चौधरी के हाथ को इस सुबूत नहीं लगना चाहिए युझे टक्तर को बाद सकता हुझे तो करुब हुझे हुझे थे युझे हुझे थे युझे तो झाल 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 मैं तो सजा के लाइक था सर और आपने मेरी और मेरे परिवार के जिन्दगी बचा ली अब कोट में मैं बताऊंगा मैं सब को सच सच बताऊंगा मैं बताऊंगा कि मेरे इन हातों से ठाकुर को कैसे मरवाय था इन लोगों ने शायद याई मेरा प्राइस चित होगा जोधरी साब यह जगा आप दोनों के लिए महभूस नहीं है किया क्या देख लिया है जंदगी में बिगास की चिता देखी हमेशा तेरी मा की भरी हुई आखे देखी और आज तुझे और खुद को भी अप्रादी बने वे देख लिया ना जाने और क्या क्या देखना पड़ेगा अभी डैड़ वक्त ने कैसे रौनदा है मेरे अपीमान को पच्पन से मुझे एक ही शौक था दौड़ने का हर प्रतियों गिता में दौड़ने के लिए ना जाने मुझे कहां से शक्ति आ जाती थी कोई मुझे दाई और से पिछार नहीं सका था और बाई तरफ से तो मैं किसी को निकलने ही नहीं देता था लेकिन दौड़ कर पहुचना कहा चाता था मैं किस लाइन मार को छुना चा रहा था मैं आज मुझे समझ में आया कि दौड़ तो मैं अकेला ही रहा था जिन्दगी के बत्तिस साल मैंने खर्च कर दिये इस अंधी दौड़ में और मिला क्या अच्छा होता अगर गोली मेरे दिल पर लग गई होती मर गया होता लेकिन मुझे तो जिन्दा रहना था आज की ये दिल्लत देखने के लिए बस करो डैक बस जलील आप नहीं हुए जलील हुए ये इनसानियत ये सच्छाई जल्लत के अंधेरे में आपको नहीं इमान को जोका जा रहा है अब के नाम की पहुआ सकता है वह सब्सक्राइब याज दुनियाँ में वाले आपके नाम को हमेशए रखेंगे मैं हमेशा रखेंगे यद्ध हमेशाय रखेंगे आपके नाम को मौलत देता हूँ अब आप कुंसी बुरी खबर लाए हो सर हम लोगों ने मिस्टर चौधरी को गिरिफतार कर लिया है यह इस इस प्रिजे साफ को मिल गई होगी चौधरी साफ में काफी हंगामा मचाई हुआ है सर आप चलती आजाएंगे साफ सर में आज बहुत खुश हूं सर मेरे जुनागर का ट्रांस्पर फर्मिनेंटली रुख गया हम दोनों का प्रमोशन होने वाला है यह संपेक्टर शर्मा सर रिबॉल्वर हमने इनके हाथ से चीन लिया है लगता है कि पागल खाने की अबू हवा तुम्हें रास देहीं आई वगर तुम भूल गए कि बाहर की दुनिया से हमने तुम्हारे सारे तार काट दिये यह क्या हो रहा है तर्वाजा क्यों बंद किया अब उन पर तेरी आवाज का रोप नहीं चलने वाला दिसा ही क्योंकि तेरा गिनो ना चेरा उनके सामने बे रखाब हो चुका है क्योंकि तुम्हारे इमानदारी का एक तमाचा पड़ा तो सब कोई धुनला दिखाए देले लिए देशाई पहचाना इसे यह उनी पापियों में से एक पापी है जिसकी वज़े से मेरे डाट को गुनेगार साबित किया गया हुआ आज तुछ था इस दुछ रख लुए थी पुलिस पीजिशन यह अज़िए तेशन जी बाद में फोन करेंगे जी वह तो चांस लेने वाली बात हो गई जी अब एक अधालत हमारी भी देखने दिसाई आज सारी दलीले गवा और सबूत सब यहीं पेशोंगे अगर तुम्हें अपनी जिन्दगी प्यारी है तो अपने हाथों से मारोगे इसे भी तुम्हें जीओना आप यह सूलाजय। ठीकुन देखने कि अगली आगलसरा से नहीं गुदेंडक्विलेशन की फच्टिंत। प्रणी Nope पेपर्स पर साइन कीजिए दिसाई जब अगर तुमने साइन नहीं किया तो एक घेंटे के अंदर अंदर यह फोटो चपेगी खबर बनेगी कमिश्टर देसाई के हाथों कॉंस्टिबल कुपता का खून मेरी इज़त तो फिर इन पेपर्स पर साइन कीजिए अपने चेंबूर और विरार के गोड़ां से सारा माल निकाल दो एको अज़िए पार अन्य कर अज़िए बार्या है अधर्ण लाइसंस पीचिए चेक करो यह बैदो जैनलो इन दो जैनलो जाषव बेंदो जावी जाव पुलिस को अंधेरी इलाके के जहिंद अपार्टमेंट के फ्लैट नंबर 3 से बीस लड़किया मिली यह वाबा खान के किसी नध्य की रिष्टदार का बताया जाता है इसका भी फ्लाट हो फासी लगा दनी चाहिए ऐसे लोगों को पुलिस तो खान के पीछे और शेति के भीचे हादों के पड़ी हैं सुना है कि किसी फ्लैट से लड़किया भी मिली हैं अ यह मुझसे मत करवाईए वो लोग मुझे साइन कीजिए सर अगर आप पर्मिशन दे तो इस मौके पे चाय हो जाए देशाई साब चाय लीजे ना प्लीज क्या अब तो आप यही कहेंगे यह तो वही हवादार है जिसका आपने राम नाम सत्किया था हाँ यह भई है जिसाई साब खेल खेलना हमें भी आता है 24 घंटे में जिन्दा या मुर्दा पकड़ने का दावा चेटी आज तुमेरे बरावर उपर आगया बाबा खान मन्ना शेटी बरावर का बज़न लगता है और कानून वालों ने भी अब साबित कर दिया कि हम दोनों की किमत एक ही है खान बाए अब यह वक्त हमारा लड़ने का नहीं है हाथ मिलाने का है खान बाई चाधरी और विशाल हम दोनों का मॉमेंट ब्लाक करना चाहते हैं और शेहर के सारी पुलिस पोर्स भी उनके साथ मिल चुकी है इसलिए हमारी यह मीटिंग बहुत जरूरी थी खान बाई और पुलिस हमारी खुमत पर वर पाउर करें यह तो मैं भी नहीं चाहता अब क्रिमनल और पॉलिस का फेस टू फेस फैस फाइट होगा चेटी हमारा पहला मॉमेंट इन दोनों की किसी कमजोरी को हाथ में लेने का है वो कमजोरी है चाहदरी की पतनी और विशाल के मार करें दोलिस हमारा है कर दो कर दो कर दो कर दो हो उनहीं करती कर दो कर दोिक दो Yak पर मेरे भाई का जो खून बढ़ाना वो पानी से नहीं कून से दुलेगा चादरी का एक सिपाही सरयाम सडकों पर खूम रहा है कि इंस्पेक्टर शर्मा उस दूले का एक और सिपाही जिसने हमारे किलाब जंग का एलान किया है पुलिस वाला इतनी रात को सडक पर अकेला हूं मतलब क्राइम वोल्ड का रेप्टेशन खत्रे में करें करें है है झाल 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 मैंने पहले भी का था ये लोग कुछ भी कर सकते हैं इंस्पेक्टर शर्मा की मौत के जिम्मधार आप है मिस्टर चौधरी आप शर्मा की मौत जिन हातों से हुई है उन हातों का ताकत आप जैसे लोगों ने बख्शी है मगर एक जावाज सिपाही की मौत इंकलाब लादी है डिसाई साहब शेटी और खान की सजा जेल की सराखे नहीं मौत है मौत अलो जादरी साहब पहले बार किसी पुलिस वाले ने हमारी हुपमत को उखाटे की पूछिश की है इसका अजम तो तुम्हे भगर ना ही पड़ेगा खान तुमने तो मेरे बाई को बचाने का एक मौका नहीं दिया अगर हम तेरे को तेरे पत्नी को बचाने का एक मौका जिरूर देंगे या रेव थी हाँ ठीक एक बज़े तुम्हारी पत्नी को फॉंटन के चोड़ाएं पे छोड़ेंगे तुम बाप बेटे तुना हमारी गुंडा ताकत का नंगर नास देख सकते हो जोब दर खें याँ पर्पास का ताक तुमझ हाँ यहीं, कर दू़ें इयव लिह परलत शली तुम्हार जमरेंगे । यहां हाँ ऌल्स अए राव ऑाज़ फ्रॉड व्रिव ए उन्य भाव पाज़ियो पुड़ पाज़ियो पूआ अब्चर आप्सक अब्च्र ये एसार आज कर दो कर दो रखो नपस कर दो ऑ्ट जो Хриблodня! Хриблодня! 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 Паааа решEveryВТosto ТВ! Паааа!!! Паааа!!! क text के लूब सबी मुम स सकती हुआ खूट हुआ फुर्ण कर देगी कर देने कर देखे कल ाइब तれ सब्सक्रेश कर दे र personalities झाल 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 आप हो वखाना से खाजblick झाल आम से फिसा बाल फटा कर दिर हा यख हो जब कर द刁 दिर कर दिर को फ़ पिर बाल प्रप्रीम जफरमी अजब तूने मेरे बेटे को मरवाया था ना तूने मेरी बीवी की जान ली मेरी बीवी की हत्या रे घूने मेरी बीवी की। इस गार यार इन साला मन जनुचर यहां सिसे में इनने करिया आपशुन भा कर ma मारा आप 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 करा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो चल्चलeless को चल्चलस टार्च पर्ड़ित न 127 का अज़। नएग। नएग, जब जब नएग को माद करदो नएग, नएग! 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 आप्रिट कुल दो अप्रियो कि फृट्ट मुई और अपर अपराभ के वी दिए बहुर आपर बहुर नहीं गार ग्टी भींगे आपराभ कुल आपराभ आपराभ देख। यह जाती कि औरोगी नह जए कहीं तो एकित ड़िस वीजिए जास पुछatures ही कि नाई प 요से प्रकूछ पर लिंगे प्रवस्टैओक झोलम एक्राइब Similar Bright हुख हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है अभाई दो कि अभाई मुझे बचालो कान बाई मेरी लाइफ का मोमेंट कभी भी बंदो सकता है क्या पूस चादरी ने मेरे को बंब दिया की शोरी चादरी भी अGUाई कि अभूक पाँ का अभाई कि अभाई णिनक दिरिए थूश्हर्म!!! दिनक कर्णे करतें यारेना विसे कर McDowellar भोग göz एलके हैं रंवे कर लेरेन वारेन एफ रावक कर दिसे कर दोख्ज़ ज्युदा व culinary रावक पूमे कर रावक कर दोख्जोद्ग प्रो!! पिरूги कर्ण एि two servant है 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 कि अधार को उन्होंने मेरी हाथों मरवाया था चौदरी साफ निर्दोश है झालत है You are suspended, Mr. Desai. कर दो कर दो कर दाद मैं कर दो कर दो कर Himself प्यागaliśmy झाल झाल